दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. Mumbai NCB के पूर्व जोनल डायरेक्टर Sameer wankhede को लेकर अभी-अभी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि कुछ टाइम पहले shahrukh khan के बेटे aryan khan को ncb की टीम के द्वारा गिरफ्तार किया गया था और उस टाइम जो है Sameer wankhede के ऊपर कई बड़े जो है आरोप लगाए गए थे, जिसको लेकर Sameer wankhede के खिलाफ में ncb विजिलेंस की टीम जो है वो इंक्वायरी कर रही है पिछले दो से तीन महीने से। और अब जो है इसको लेकर एक अपडेट आ रही है जहां पर सूत्रों से बताया जा रहा है कि ncb विजिलेंस की टीम जो है अपने आखिरी पड़ाव में पहुंच चुकी है और ncb विजिलेंस की टीम ने Sameer wankhede और साथ में ही कई ऑफिसर को जो है पूछताछ के लिए ncb दिल्ली ऑफिस में बुलाया था। अब इसको लेकर एक अपडेट आ रही है जहां पर बताया जा रहा है कि Sameer wankhede कल यानी संडे को ncb विजिलेंस टीम के सामने पेश हुए। वहां पर उन्होंने अपना स्टेटमेंट भी दर्ज कराया है, साथ में ही कुछ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो कि उनके खिलाफ में जो आरोप लगाए गए थे उन सब चीज़ों को लेकर उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट भी वहां पर शेयर किया है। आप सबको बता दूं कि इनके ऊपर आरोप लगाया गया था कि इन्होंने जानबूझ के aryan khan को गिरफ्तार किया था और मतलब कि उनके ऊपर किडनैपिंग का आरोप लगाया गया था और बोला गया था कि इन सारे के सारे लोगों ने मिलकर पैसा वसूलने की कोशिश की थी shahrukh khan से, जिस, जिसको लेकर ncb विजिलेंस की टीम जो है पिछले कुछ टाइम से छानबीन कर रही है। और अब जो है दावा किया जा रहा है कि ये लास्ट टाइम था जब Sameer wankhede को बुलाना था, क्योंकि ये फॉर्मेलिटीज जो थी वो पूरी करनी थी, इसलिए जो है लास्ट टाइम Sameer wankhede को बुलाया गया था। और अब कुछ दिनों के अंदर अंदर जो है ncb विजिलेंस की टीम जो है अपना रिपोर्ट सौंपेगी और कंफर्म करेगी कि इसमें जो है Sameer wankhede गिल्टी हैं या नहीं, या उनके ऊपर जो आरोप लगाया गया था वो सही है कि वो सिर्फ और सिर्फ पूरी तरह से झूठा है और उनके उनको जो है उनके ऊपर इस तरह का झूठा आरोप लगा के उनको बदनाम करने की कोशिश की जा रही थी। देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या अपडेट आती है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।